Hello friends, welcome to my channel UPPCS with Chauhan. तो गाइस मेरा नाम है किरत चौहान। तो दोस्तों यहाँ हम कर रहे हैं ghatna chakra 2021 की सीरीज़, ठीक है, और जिसमें हम कर रहे हैं भारतीय राज व्यवस्था एवं शासन। आज करेंगे चैप्टर नंबर 25 जिसका पार्ट वन करेंगे। गाइस यहाँ पे लिखा है संसदीय अधिनियम, जो कि है हमारा चैप्टर। चलिए तो इसमें बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले गाइस हम देखते हैं सिलेबस। सिलेबस में क्या है, आप दोनों साइड देखते हुए चलेगा आ, कि कौन क्या क्या सिलेबस है। हमने चैप्टर नंबर वन से स्टार्ट किया गया, इस सारे चैप्टर कराते हुए अभी हम कौन से चैप्टर पे पहुंच गए, चैप्टर नंबर 25 यानी कि जो संसदीय अधिनियम है वहाँ पे हम पहुँच गए हैं। और दोस्तों एक बात, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को करिएगा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो घटना चक्र की सीरीज़ के लिए गाइस आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आगे देखते हैं क्या क्या आता है। फिलहाल तो हम गाइस इसी पे लगे हुए हैं, ठीक है। तो और इसके बाद गाइज अगर आपको सच में जो है मेरा पढ़ाना अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट। तो गाइज ये रहा हमारा चैप्टर जो कि है संसदीय अधिनियम। चलिए इसमें हम अधिनियम यानी देखिए अधिनियम क्या होता है, अधिनियम को इंग्लिश में बोलते हैं एक्ट। इसको हम अधिनियम कह सकते हैं, या जब हमारा कोई कानून बन जाता है तो वो होता है कानून ही अधिनियम होता है गाइस, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें लिखा है खाद्य मिलावट निवारण अधिनियम 1954। तो ये सर्वप्रथम जो है 1 जून 1955 को क्या हुआ था, लागू हुआ। चलिए एक अधिनियम की हम बात कर चुके हैं। चलिए दूसरे पे चलते हैं। इसमें लिखा है सिविल अधिकार, ओके। तो सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के अधीन सभी दंडनीय अपराध संज्ञेय एवं संक्षिप्ततः विचारणीय होते हैं, ठीक है। मतलब इसने कहा कि जो आपके सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम में इसने कहा सभी जो दंडनीय अपराध होते हैं वो संज्ञेय होते हैं, संक्षिप्तता विचारणीय होते हैं, ठीक है। सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 यानी कि यही वाले की बात कर रहा है कि अंतर्गत अपराध का जो अपराध का विचारण प्रथम से विचारण किसके द्वारा किया जाता है, तो किसके द्वारा किया जाता है, प्रथम श्रेणी के जो न्यायिक मजिस्ट्रेट होते हैं उनके, या महानगरों के मामले में अगर हम बात करते हैं तो मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो दो बंदे दो बंदों का बताया है, एक इसने जो प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट होते हैं, और अगर हम महानगर की बात करते हैं तो गाइस महानगर जैसे आपका दिल्ली है, महाराष्ट्र, मुंबई है, ठीक है, बड़े बड़े केरल है, राइट, केरल नहीं सॉरी चेन्नई है। तो इसमें जो है इसमें इसका जो है आपका विचारण मतलब इस किसके द्वारा होता है, तो यहाँ पे है मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के द्वारा। अब तीसरा यहाँ पे लिखा है घरेलू हिंसा में महिलाओं का संरक्षण अधिनियम। तो वैसे इसमें कुछ नहीं है, इसमें सिर्फ और सिर्फ अधिनियम के बारे में लिखे हैं, दो चार दो चार लाइनें और कुछ नहीं। तो तीसरा यहाँ लिखा है घरेलू अधिनियम, सॉरी घरेलू हिंसा से जो है महिलाओं का संरक्षण अधिनियम कब, 2005। तो वैसे ये कब लागू होता है, देखिए अधिनियम 2005 का है लेकिन लागू थोड़ा आगे हो सकता है। तो यहाँ पे लिखा है 26 अक्टूबर 2006 को ये लागू होता है। तो गाइस आपको बहुत ज़्यादा नहीं भी याद होता है तो 2006 याद रखिएगा, 26 अक्टूबर नहीं होता है याद तो कोई बात नहीं। अब इसमें लिखा है क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट सर्वप्रथम 1871 में अधिनियमित हुआ था। कौन सा इस क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट। और ये देखिए भारत के आज़ाद होने से पहले की डेट है, 1871 की बात कर रहे हैं। फिर इसमें नेक्स्ट है आपका अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 भारत में 30 जनवरी 1990 से लागू हुआ। तो गाइस कौन सा? अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम। अब इसने क्या लिखा है कि 2016 के संशोधन अधिनियम से इसमें किए गए संशोधन 26 जनवरी 2016 से प्रभावी आ, हुए। मतलब इसने कहा जो ये वाला एक्ट था ना, जो 89 का था, उसमें 2016 में कुछ संशोधन हुआ और उसके बाद वो कब से प्रभावी हुआ? 26 जनवरी 2016 से। तो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के उद्देश्य को क्रियान्वित करने के लिए केंद्र सरकार के पास नियम बनाने की शक्ति है। यानी कि नियम कौन बना सकता है गाइस? कौन बना सकता है? केंद्र सरकार। तो इसमें लिखा है यह अधिनियम क्या संरक्षा विभेद के सिद्धांत पर आधारित है। तो इस अधिनियम के तहत गिरफ्तारी पूर्व जमानत पूर्णतः निषिद्ध है। ठीक है, तो फिर लिखा है अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के अधीन किए गए अपराध का अन्वेषण पुलिस उपाधीक्षक से नीचे के रैंक के अधिकारी द्वारा नहीं किया जाएगा। मतलब गाइस अगर हम बात करें कि जो ये अपराध है उसका जो अन्वेषण है वो कौन करेगा? पुलिस उपाधीक्षक से ऊपर रैंक वाले करेंगे, उससे नीचे के अधिकारी नहीं करेंगे। तो इस अधिनियम के अंतर्गत किसी निर्णय, दंडादेश, आदेश के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील तथ्यों और विधि दोनों के संबंध में होती है। मतलब इस यहाँ पे इसने कहा है कि अपील आप कहाँ कर रहे हैं? उच्च उच्च न्यायालय में आप अपील कर सकते हैं। ठीक है, अगर ऐसा कुछ होता है तो आप हाई कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है, अपील कर सकते हैं वहाँ जाके। अब लिखा है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के अधीन अपराधों का विचारण करने के लिए सेशन न्यायालय को विशेष न्याय न्यायालय के रूप में क्या है निर्दिष्ट करने का उद्देश्य शीघ्र विचारण है। मतलब अभी ये आया नहीं है, लेकिन हाँ इस पे विचार चल रहा है कि हम इसके लिए क्या करें, एक सेशन न्यायालय की स्थापना, मतलब इसके थ्रू भी न्याय दिलाया जा सकता है। यदि कोई व्यक्ति अस्पृश्यता के आधार पर किसी व्यक्ति को किसी अस्पताल, औषधालय, शिक्षा संस्थानों में प्रवेश से इनकार करता है, तब वे सिविल अपराध संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा 5 के अंतर्गत दंडनीय है। मतलब कोई सपोज कोई आपका अस्पृश्यता के आधार पर एस सी एस टी में अगर आप किसी के संग क्या करते हैं, आप भेदभाव करते हैं, ठीक है, जैसे अस्पताल में जाने से रोक सकते हैं, यहाँ जाने से रोकते हैं, या शिक्षण संस्थाओं में एडमिशन लेने से रोक सक रोकते हैं, तो क्या होता है गाइस, यहाँ पे क्या है, दंडनीय अपराध है ये। किस अधिनियम के तहत? सिविल अधि सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा 5 के तहत। अब लिखा है नेक्स्ट आपका हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम, देखिए एक तो हो गया हिं, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 में, और सती निरोध अधिनियम 1987 में लागू आ, हुआ था। मतलब इसने ये कहा कि कौन सा कब कौन सा कब अधिनियम लागू हुआ। तो ये इंपॉर्टेंट कुछ अधिनियम है जिसके बारे में ये बात कर रहा है, राइट। तो ये कब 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 लागू हुआ है। चलिए, तो इसमें लिखा है सूचना का अधिकार अधिनियम, I think ये सब आप लोग जानते हो 2005 में, और ये कब से लागू हुआ है, 2005 से ही लागू हुआ है, इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। अब इसमें लिखा है सूचना का अधिकार एक क्या है, विधिक अधिकार है। देखिए क्या क्वेश्चन आया है गाइस कि क्या सूचना का अधिकार एक फंडामेंटल राइट्स है, यानी कि मौलिक अधिकार है? नहीं गाइस, ये अधिकार तो है लेकिन कौन सा है, विधिक अधिकार है ये, ना कि फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक अधिकार। अब लिखा है सर्वोच्च न्यायालय ने अपने अनेक निर्णयों में सूचना के अधिकार को संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक क के प्रदत्त भाषण अभिव्यक्ति के मौलिक अधिकार में निहित माना है। देखिए अभी तो इसने सिंपल कह दिया कि जो सूचना का अधिकार है वो क्या है, आपका विधिक अधिकार है, राइट। लेकिन कहीं कहीं सर्वोच्च न्यायालय ने अपना निर्णय देते हुए कहा है कि जो ये सूचना का अधिकार है ना, उसको इसने किसमें निहित माना है गाइस, आर्टिकल 19(1 का में निहित माना है। ये क्या है आपका, ये है गाइस आपके भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, और ये क्या है, एक मौलिक अधिकार है। तो यहाँ पे कंफ्यूज होने की बात है थोड़ी सी कि वैसे हम इसे विधिक अधिकार कह रहे हैं और यहाँ हम इसे किस में डाल रखा है, हमने मौलिक अधिकार में डाल रखा है, मतलब डाला नहीं है गाइस, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऐसा कहीं कहीं कह देता है। अब इसने लिखा है कि जो सूचना का अधिकार है अधिनियम का उद्देश्य क्या है, सार्वजनिक जो अधिकारी हैं उनसे सूचना प्राप्त करना। इसका मतलब क्या है सार्वजनिक अधिकारी जितने भी पब्लिक सेक्टर के अधिकारी हैं ना, उनसे अगर आपको इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं, सरकारी कर्मचारी है अगर कोई, उससे आप इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं किसी भी प्रकार की, तो आप इनसे लेने के लेने का आपको है अधिकार। मतलब पहले ऐसा नहीं था, वो मना कर सकते थे, लेकिन आज आपके पास एक कानून है जिसके तहत अगर आपको कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन लेनी है तो आप उनसे कह के ले सकते हैं, ठीक है। अब इसमें लिखा है सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अनुसार क्या है, केंद्रीय सूचना आयुक्त यानी कि सीवीसी नहीं आ, केंद्रीय सूचना आयुक्त का कार्य जो कार्य काल है मूलतः पाँच वर्ष होता है या फिर पैंसठ वर्ष आयु तक होता है। मतलब इसने कहा जो भी पहले हो इन दोनों में, मतलब गाइस सपोज कि एक केंद्रीय सूचना आयुक्त है, ठीक है, तो गाइस इसने कहा कि सपोज उसकी एज है सिक्सटी टू, फिर होगी सिक्सटी थ्री, सिक्सटी फोर हो जाएगी, सिक्सटी फाइव हो जाएगी, यानी कितने साल काम कर पाएगा, एक दो तीन, या तो ये हो जाए आ, तीन साल हुआ ये, या फिर गाइस ऐसा हो कि पा, पाँच साल, तो इन दोनों में पहले कौन सा हो जाएगा, सिक्सटी फाइव साल का ये कंप्लीट हो जाएगा, तो हम मान लेंगे कि हाँ सिक्सटी फाइव के बाद या तो पाँच साल कंप्लीट करे या फिर सिक्सटी फाइव जो पहले हो जाएगा उसके तहत उसको निकाल दिया जाएगा, फिर मतलब कार्य कार्यकाल उसका पूर्ण हो जाएगा। सूचना का अधिकार संशोधन अधिनियम 2019, यानी कि जो आपका 2005 वाला अधिनियम था उसमें 2019 में कुछ संशोधन हुआ होगा, तो हम हम इसको बोल देते हैं सूचना का अधिकार वही रहेगा, बीच में लग जाएगा संशोधन, फिर अधिनियम, और जिस वर्ष में संशोधन हुआ है वो वर्ष लिख देते हैं 2019 के द्वारा। उक्त अधि अधिनियम में किए गए संशोधन के तहत अब मुख्य सूचना आयुक्त और अन्य सूचना आयुक्त का जो कार्यकाल है वो केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित किया जाएगा। मतलब कि जो केंद्र सरकार है तो केंद्र सरकार के पास अब अधिकार है कि वो जो मुख्य सूचना आयुक्त है या अन्य जो सूचना आयुक्त होंगे उनका जो कार्यकाल है वो कितना होगा, पाँच साल, उससे कम, उससे ज़्यादा, कितना भी, जो ये डिसाइड कर देंगे वो। तो तदनुसार केंद्र सरकार द्वारा अक्टूबर 2019 में अधिसूचित सूचना का अधिकार अधिनियम 2019 के तहत इसे जो है तीन वर्ष या 65 वर्ष निर्धारित कर दिया। मतलब अभी जो हमने पाँच साल पढ़ा था ना गाइस, 2019 में हुआ अधि संशोधन यानी कि अमेंडमेंट हुआ है इस एक्ट में, और उसके बाद ये पाँच साल से कर दिया गया है तीन साल, और हमने पढ़ा था पैंसठ वर्ष, राइट। तो पैंसठ वर्ष का पैंसठ वर्ष ही है, ये पाँच से तीन वर्ष हो गया है, जो भी पहले आ जाए। तो इसके अतिरिक्त केंद्रीय और राज्य स्तरीय मुख्य सूचना आयुक्त या अन्य सूचना आयुक्तों को वही वेतन, भत्ता या अन्य सुविधाएं प्राप्त होंगी जैसा कि केंद्र सरकार निर्धारित करेगी। इसका मतलब इसने कहा कि केंद्र सरकार के पास ही शक्ति है कि वो इनके वेतन, जो भी सैलरी होगी, वेतन, भत्ता या जो अन्य सुविधाएं हैं वो इनको केंद्र सरकार निर्धारित करेगी कि क्या होनी चाहिए। फिर उसके आगे लिखा है कि अब नेक्स्ट है गाइस यहाँ पे मजदूर किसान शक्ति संगठन नामक सामाजिक आंदोलन सूचना के अधिकार हेतु संघर्ष और जनांदोलन के लिए जाना जाता है। कौन सा है इस मजदूर किसान शक्ति संगठन, एम के एस एस।
फिर आगे बढ़ते हैं, इसमें लिखा है नमित शर्मा बनाम भारत संघवाद। ये कोई एक केस आया होगा गाइस, ये उसकी बात कर रहा है। क्या है, एक बंदा है कोई नमित शर्मा बनाम वर्सेस भारत संघ। भारत संघ मतलब जो ये सब मान लीजिए भारत सरकार, ठीक है, भारत संघ वाद मतलब होता है केस। तो सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 से संबंधित है। तो ये हो गया थोड़ा सा इंपॉर्टेंट गाइस, क्योंकि ये किससे संबंधित है, सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 से संबंधित है। अब देखिए नेक्स्ट, तो इसमें लिखा है राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 के द्वारा देश में एक क्या होगा, एनजीटी यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण का गठन किया गया। तो गाइस ये जो है आपका कब का है एक्ट, 2010 का है, और यहाँ पे क्या कर दिया गया, एनजीटी का गठन कर दिया गया। चलिए अब नेक्स्ट पे आ जाते हैं। तो इसमें लिखा है पंचायतें अनुसूचित क्षेत्रों के विस्तार अधिनियम 1996 का उद्देश्य क्या है, अनुसूचित क्षेत्रों में स्वशासन स्थापित करना। स्वशासन क्या होता है गाइस, स्वयं का शासन। तो पंचायत में आप देखते हैं स्वयं का शासन जैसा ही कुछ होता है, निचले स्तर तक जाके हम शासन करने के लिए अब सक्षम है, राइट, मतलब इतना संविधान ने हमें अधिकार दे दिया है। तो स्वयं का शासन स्वशासन होता है। और ये देखिए क्या है इसमें, जो पंचायतें अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्रों के विस्तार अधिनियम 1966, 1996, ठीक है। तो इसमें क्या है कि अनुसूचित क्षेत्रों में स्वशासन मतलब जो भी है अनुसूचित क्षेत्रों में भी पंचायत लाने की बात कही गई है। पंचायत मतलब स्वशासन ही होता है, जिसके पारंपरिक अधिकारों की रक्षा हो सके। जो वहाँ के देखिए जो अनुसूचित क्षेत्र होते हैं ना गाइस, उसको थोड़ा सा हम बाकी से अलग कर देते हैं, because यहाँ पे ट्राइब्स रहती हैं, मे बी एस टी क्या होता है, शेड्यूल्ड ट्राइब्स रहती हैं, ठीक है, शेड्यूल्ड कास्ट के लोग रह सकते हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स रहती हैं। तो इनके लिए क्या है गाइस, इनको थोड़ा सा अलग ही रखते हैं, because ये क्या है अभी भी जो आपकी जो अर्थ जो अर्थ मतलब जो देश की मुख्य धारा है ये उससे थोड़ा सा अलग ही होके रहते हैं। तो इनके लिए माना जाता है कि इनको थोड़ा सा अपने हिसाब से काम करने दो, ठीक है, मतलब इसमें ज़्यादा इंटरफेरेंस सरकार का नहीं होता है। तो इन्हें थोड़ा सा ना सेपरेट कर दिया जाता है कि भाई आप अपने हिसाब से थोड़ा सा काम करो, सरकार आपकी हेल्प कर ही रही है। तो इसमें लिखा है ये इनके स्वशासन की बात हो रही है। तो इसमें लिखा है पारंपरिक अधिकारों की रक्षा है हो, जिससे उनके जो पारंपरिक अधिकार हैं, इसका मतलब जो गए वो उनकी जो परंपरा स्टार्टिंग से आप ट्राइब्स देखते होंगे, अभी भी वहाँ पे लोग मुख्य धारा से नहीं जुड़े हुए हैं कि अच्छे मतलब जिस तरह से हम कपड़े पहनते हैं या जिस तरह से हम ऑफिस जाते हैं, काम करते हैं, स्कूल जाते हैं, वो चीज़ें अभी उनमें नहीं देखी जाती। उनका जीवन अभी भी वैसे ही चल रहा है जैसे वो पहले चलता आ रहा था, परंपरा उनकी जैसी रही होगी, ठीक है। जनजातीय लोगों को क्या है, शोषण से मुक्त किया जा सके, इसलिए ये अधिनियम आया है कि वो अपनी पंचायतों का मतलब स्वयं का शासन खुद से कर पाएँ। चलिए तो गाइस I hope आप लोग को थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा। हालांकि अधिनियम तो बहुत सारे हैं, ये चैप्टर देखिए क्वेश्चन अच्छे खासे हैं इस चैप्टर में भी, ठीक है। तो चैप्टर है इंपॉर्टेंट, थोड़े अधिनियम इसमें बहुत इतने नहीं लिखे हैं, इसमें से वही अधिनियम है जो पिछले 20 साल के एग्जाम्स में आए हैं।
और थोड़े बहुत आपको क्वेश्चन में अलग भी मिल जाएंगे गाइस। अगर देखिए गाइस, अब यहाँ से क्या करते हैं ना, क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे रुक के गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक बार लाइक करिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन इसमें लिखा है किस वर्ष में खाद्य मिलावट निवारण अधिनियम, अभी हमने पढ़ा था ये किस वर्ष लागू होता है, तो गाइस हमने किस वर्ष देखा था, तो 1955 में लागू हुआ था ये। चलिए एक बार देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा। देखिए अधिनियम में तो 1954 लिखा है, लेकिन ये देखिए सर्वप्रथम इसे 1955 में लागू किया गया था, तो आंसर में आना चाहिए था 1955। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, तो समझ गए होंगे आप। फिर नेक्स्ट आपका है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम। नहीं, एक चीज़ और देखते हुए चलते हैं इसकी, हमारा ये UPPSC मेंस 2000 मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है ये। फिर है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के अधीन सभी दंडनीय अपराध हैं, ठीक है। तो आ, क्या संज्ञेय और हमने ये पढ़ा था संज्ञेय तथा संक्षिप्ततः विचारणीय, तो हमने क्या पढ़ा था दोस्तों यहाँ पे जो नोट्स हमने पढ़े थे ये बिल्कुल ही वही सेम टू सेम लिखा हुआ है नोट्स, ठीक है, कुछ भी इसमें नया नहीं है, जो नोट्स में था वही यहाँ पे लिखा है, आप एक बार इसे पढ़ सक पढ़ सकते हैं। हम इस पर टाइम वेस्ट क्यों करें, आगे बढ़ते हैं। लिखा है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के अंतर्गत अपराध का विचारण किस न्यायालय द्वारा किया जाता है। तो देखिए एक तो इसने लिखा था ये प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट, ठीक है, और मेट्रोपॉलिटन सिटी में यानी कि महानगरों में किसके, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के द्वारा। देखिए दे, दो लिखे थे यहाँ पे, प्रथम श्रेणी में न्यायिक मजिस्ट्रेट के द्वारा और दूसरा महानगरों में किसके, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के द्वारा होता है। तो आइए, तो इसका आंसर तो वही है, बी है, दूसरा ऑप्शन लिखा ही नहीं है। तो अब यहाँ पे सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के अंतर्गत सभी दंडनीय अपराध हैं, ठीक है। लिखा है संज्ञेय और संक्षिप्तता विचारणीय और संज्ञेय अशमनीय। तो गाइस फिलहाल हम जो नोट्स में पढ़ के आए हैं वो हमने ये पढ़ा, राइट। तो हालांकि इसमें आगे भी कुछ लिखा है, व्याख्या देख लेते हैं। तो सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के अंतर्गत सभी दंडनीय अपराध संज्ञेय और संक्षिप्तता विचारणीय और संज्ञेय असमनीय है। तो गाइस ये आप थोड़ा सा ये वर्ड नया आ गया जो हम नोट्स में नहीं पढ़ के आए, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, तो इसमें लिखा है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के अधीन सभी अपराध हैं व्हाट, एक तो ये हो गया, ठीक है। फिर गाइस यहाँ पे है देखिए इसमें लिखा है दूसरे इसने कहा, कहा है कि कारावास और जुर्माना दोनों में दंड, दोनों से दंडनीय। तो गाइस यहाँ पे देखिए थोड़ा सा नया हो गया अब ये। तो दोस्तों ये आया है आपका एम पी पी सी एस में और इससे पहले वाला भी आपका आया एम पी पी सी एस में, ये भी आया एम पी पी सी एस में। तो आप ये समझिएगा अगर आप इसके अधिकतर क्वेश्चन कहाँ से आए हैं गाइज, एम पी पी सी एस के हैं। Because क्या है, अगर आप UPPSC या बिहार पीसीएस वाले हैं तो टेंशन मत लीजिएगा कि आखिर ये है क्या। इस चैप्टर से अधिकतर क्वेश्चन कहाँ से हैं, एम पी पी एस। हो सकता है कि वहाँ के पैटर्न में ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट हो, बस आपके में नहीं है तो आपको नहीं पता, कोई बात नहीं, टेंशन मत लीजिएगा। और पता थोड़ा बहुत पढ़ लीजिए, पता ऐसे ही चल जाएगा, क्योंकि लोग तो हर एक स्टेट का एग्जाम दे सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो संज्ञेय है कारावास और जुर्माना दोनों से दंडनीय है।
देखिए क्या लिखा है, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा पंद्रह एक के तहत दंड प्रक्रिया संविधान संहिता 1973 में किसी बात के होते हुए भी इस अधिनियम के अधीन दंडनीय हर अपराध संज्ञेय होगा और इस अधिनियम के दोषी व्यक्ति के लिए क्या है, कारावास और जुर्माना दोनों का प्रावधान है। तो ए और डी दोनों सही है, तो इसने क्या है, सी विकल्प सही माना। लो ए और डी सही है बट इसमें कौन सा सी विकल्प सही माना, परंतु संशोधित उत्तर कुंजी में क्या है, इस प्रश्न के लिए बोनस अंक दिए गए हैं, मतलब कि कुछ अंतर ही नहीं है इसका। यदि कोई व्यक्ति जो है आप अस्पृश्यता के आधार पर किसी व्यक्ति को, देखिएगा इस फिर से एम पी पी सी एस, तो किसी व्यक्ति को किसी अस्पताल, औषधालय या शिक्षा संस्था में प्रवेश से इनकार करता है तो कौन सी धारा के अंतर्गत दंडनीय है, अपराध है ये? सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की कौन सी धारा? तो गाइस हमने कौन सी धारा पढ़ी थी, तो धारा फाइव थी ये, ठीक है। तो इसमें कुछ भी नहीं है नया, वही हमने जो पढ़ा वही है। फिर देखिए सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की निम्नलिखित में से, फिर वही निम्नलिखित में से आ, क्या है, किस धारा के अंतर्गत सामूहिक जुर्माना अधिरोपित करने के का जो है करने की राज्य सरकार की शक्ति का उपबंध है, तो इसमें है धारा टेन वन। तो गाइस यहाँ पर फिर से देखिए ये कहाँ आया है, M P P C S pre दो हज़ार अठारह में आया हुआ है, ठीक है। तो मतलब मेरे बार बार ये दिखाने का मतलब बस इतना है गाइस, अगर आप एमपी के नहीं हैं तो बहुत ज़्यादा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है इन क्वेश्चंस पे। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा टेन का यानी कि टेन ए के अंतर्गत सामूहिक जुर्माना अधिरोपित करने की राज्य सरकार की शक्ति, ठीक है। तो लिखा है power of state government to impose collective fine का उपबंध किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए गाइस अब इसमें लिखा है नेक्स्ट क्वेश्चन, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम का विस्तार है, तो विस्तार क्या है, संपूर्ण भारत पर है, ठीक है। देखिए गाइस यहाँ पे भी एम पी पी सी एस, तो इसमें लिखा है जो आपकी धारा मतलब जो है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा वन टू के अनुसार इस अधिनियम का विस्तार क्या है, संपूर्ण भारत पर है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 का विस्तार है, तो फिर वही सेम टू सेम क्वेश्चन हो गया, संपूर्ण भारत पर है। गाइस ये देखिए आप M P P C S pre दो हज़ार अठारह का, अच्छा ये दोनों ही सेम है क्या, नहीं, एक 2012 में आया है, फिर उसी को उठा के 2018 में दे दिया। फिर इसमें लिखा है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की निम्नलिखित में से किस धारा के अंतर्गत कंपनियों द्वारा जो है अपराध का उपबंध किया गया है, तो कौन सा धारा है गाइस, चौदह, धारा चौदह, और ये रहा आपका एम पी पी सी एस में। देखिए क्या लिखा है इसमें, लिखा है इस अधिनियम के अंतर्गत धारा चौदह के अंदर कंपनियों द्वारा अपराध यानी कि ऑफेंस बाय कंपनीज का उपबंध किया गया है, मतलब कंपनियां जो अपराध करती है उसके बारे में बताया गया है। फिर नेक्स्ट पे आते हैं तो इसमें लिखा है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के अंतर्गत कंपनियों द्वारा अपराध किए जाने की दशा में कौन उत्तरदायी होता है, तो कौन उत्तरदायी होता है, निदेशक, प्रबंधक, सचिव या उपरोक्त सभी। तो गाइस इसका आंसर है उपरोक्त सभी, एमपी PCS प्री। सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा चौदह एक के अनुसार यदि इस अधिनियम के तहत अपराध करने वाला व्यक्ति कंपनी हो तो हर ऐसा व्यक्ति जो अपराध किए जाने के समय उस कंपनी के कार आ, कारोबार का संचालन के लिए उस कंपनी का भार साधक या उस कंपनी के प्रति उत्तरदायी था, उस अपराध का दोषी समझा जाएगा। तो इसमें लिखा है धारा 14 टू के अनुसार जहां इस अधिनियम के अधीन कोई अपराध कंपनी के किसी निदेशक या प्रबंधक, सचिव, अन्य अधिकारी की संपत्ति से किया गया हो, वहां वे भी उस अपराध के दोषी समझे जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो लिखा है कब न्यायालय सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा 12 के अंतर्गत उपधारणा करेगा कि अपराध अस्पृश्यता के आधार पर कारित किया गया है। तो गाइस आंसर हो गया ए। ए में लिखा है जब ये केवल अनुसूचित जाति के सदस्यों से संबंधित हो, और ये आया है आपका एमपी PCS 2019 में। तो लिखा है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा 12 के अनुसार जहां की इस अधिनियम के अधीन अपराध गठित करने वाला कोई कार्य अनुसूचित जाति के संबंध में किया जाए, वहां जब तक कि प्रतिकूल साबित ना किया जाए न्यायालय यह उपधारणा करेगा कि वह कार्य अस्पृश्यता के आधार पर किया गया है। चलिए, अस्पृश्यता अस्पृश्यता से उद्भूत अपराध गठित नहीं होगा जबकि जबकि अभियुक्त और परिवादी पीड़ित समान सामूहिक समूह से है। तो गाइस ये भी देखिए एमपी PCS प्री 2012। तो इसमें लिखा है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के प्रावधानों के तहत अस्पृश्यता से उद्भूत अपराध गठित नहीं होगा जबकि अभियुक्त और परिवादी पीड़ित समान सामाजिक समूह से है। चलिए फिर आगे आता है न्यायालय उपधारित कर सकता है कि अपराध गठित करने वाला कोई कृत्य अस्पृश्यता के आधार पर किया गया था यदि ऐसा अपराध डैश के संबंध में किया गया है, अनुसूचित जाति के सदस्य, अनुसूचित जन जनजाति के सदस्य, तो किसी भी किसी भी आ, समुदाय के सदस्य या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो गाइस अनुसूचित जाति यानी एसटी के संबंध में, ठीक है। तो इसमें देखिए एमपीपीसीएस, तो गाइस यहाँ देखिए लिखा है कि सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा 12 के तहत जो है आपका न्यायालय उपधारित कर सकता है कि अपराध गठित करने वाला कोई कृत्य अस्पृश्यता के आधार पर किया गया था, यदि ऐसा अपराध अनुसूचित जाति यानी कि शेड्यूल्ड कास्ट के सदस्य के संबंध में किया गया है। तो अस्पृश्यता का उन्मूलन संविधान में आर्टिकल सत्रह द्वारा किया गया है। और गाइज यहाँ पे क्या है, ये आर्टिकल सत्रह किसमें आता है, आपका फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक कर्तव्य, ओ सॉरी मौलिक अधिकार में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 कि निम्नलिखित में से किस धारा के अंतर्गत सद्भावना पूर्वक की गई कार्रवाई के लिए संरक्षण का उपबंध किया है। कौन सी धारा है गाइस? धारा चौदह का। ये देखिए एमपी PCS प्री 2018 का ये क्वेश्चन है। इसमें लिखा है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा चौदह का यानी कि 14 ए के अंतर्गत सद्भावनापूर्ण की की गई कार्रवाई के लिए संरक्षण का उपबंध किया गया है, यानी कि protection of action taken in good faith. चलिए आगे लिखा है निम्नलिखित युग्मों में कौन सा सुमेलित नहीं है यानी कि कौन सा गलत है। अभी इसने बोला हिंदू विवाह अधिनियम 1955, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956, सेवेंटी थर्ड व संविधान संशोधन, शहरी क्षेत्रों में स्थानीय निकायों के चुनाव में महिलाओं के लिए स्थानों का आरक्षण, सती निरोध अधिनियम 1987। तो इसने बताना है कि कौन सा हमारा गलत है। तो गाइस आपका गलत कौन सा है, ये वाला। चलिए आइए देखते हैं। तो लिखा है हिंदू विवाह अधिनियम कब का है, 1955 का है। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम कब का है, तो 1956 का है। गाइस ये क्वेश्चन कहाँ है, ये आया है थोड़ा सा अलग है, UPPSC मेंस में आया है। सती निरोध अधिनियम 1987 में लागू हुआ। शहरी क्षेत्रों के स्थानीय निकायों के चुनाव में महिलाओं के लिए स्थानों का आरक्षण सेवेंटी थर्डवा नहीं है, सेवेंटी फोर्थवा संविधान संशोधन द्वारा किया गया है। चलिए तो यहाँ पे यही गलत था, सेवेंटी थर्ड गलत है, सेवेंटी फोर्थ सही है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा सही है, सूची वन और सूची टू में दिया है, कौन से ईयर का है। चलिए आइए इसकी व्याख्या ही देखते हैं डायरेक्ट, because time क्यों वेस्ट करें। तो गाइस एक लिखा है भारतीय शस्त्र अधिनियम, ये कब आया, 1878 में आया गाइस। यहाँ पे आप अच्छा सबसे पहले देखते हैं कि ये कौन से पेपर में आया। तो गाइस ये कहाँ आया है आपका, UPPSC प्री 2020 का क्वेश्चन है गाइस। तो हालांकि हम 2021 का भी एग्जाम दे चुके हैं। तो यहाँ पे है भारतीय शस्त्र अधिनियम कब आपका 1878 में आया हुआ है। आ, फिर उसके बाद लिखा है शाही पद अधिनियम आपका 1876 में, भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम आपका 1861 में, भारतीय विवाह विच्छेद अधिनियम आपका कहाँ पे है, 1869 में। विवाह विच्छेद मतलब होता है गाइस तलाक। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम लागू हुआ है। तो घरेलू हिंसा से कब गई, छब्बीस अक्टूबर 2006 में।
देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ लिखा है कि महिला को घरेलू हिंसा से संरक्षण प्रदान करने के लिए घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 संसद द्वारा सर्वसम्मति से क्या होता है, पारित किया गया, जिसे राष्ट्रपति की सहमति कब मिल गई आपकी 13 सितंबर 2005 को। अब हम बात करते हैं कि ये संपूर्ण भारत में लागू कब हुआ, तो वो लागू हुआ है 26 अक्टूबर 2006 को। तो ये कब लागू हुआ है गाइस, ये हुआ है 26 अक्टूबर 2006 को लागू हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता है, लिखा है निम्नलिखित में से कौन सामाजिक अधिनियम नहीं है। तो इसमें लिखा है MISA, anti dowry act, protection of civil rights, और फिर इसमें लिखा है prevention of immoral traffic act. तो गाइस चलिए इसका आंसर है मीसा। आइए इसकी थोड़ी सी व्याख्या देखते हैं। तो इसमें लिखा है मीसा, मीसा का मतलब हो गया maintenance of internal security act नामक अन, आ, क्या है आंतरिक सुरक्षा अधिनियम वर्ष 1971 में बना, ठीक है, और 1977 में क्या है निरस्त कर दिया गया, खत्म कर दिया गया। मतलब यह आंतरिक सुरक्षा के संदर्भ में बनाया गया अधिनियम था, अतः ये सामाजिक अधिनियम नहीं है। जबकि प्रश्न का शेष जो तीन अधिनियम है वो आपके है सामाजिक सौहार्द, सामाजिक दोष निवारण हेतु बनाए गए अधिनियम है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। इसमें लिखा है भारतीय विधान के प्रावधानों के अंतर्गत उप उपभोक्ताओं के अधिकारों, विशेषाधिकारों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या ते कथन सही है। तो वैसे यहाँ पे पहला लिखा है उपभोक्ता को खाद्य की जांच करने के लिए नमूने लेने का अधिकार है, ठीक है। दूसरा इसने लिखा है कि उपभोक्ता यदि उप सॉरी उपभोक्ता यदि उपभोक्ता मंच में अपनी शिकायत दर्ज कर करता है तो उसे इसके लिए कोई फीस नहीं देनी पड़ेगी, मतलब जो शिकायत वो दर्ज कर रहा है उसके लिए कोई फीस नहीं। तीसरा इसने लिखा है उपभोक्ता की मृत्यु हो जाने पर उसका वैधानिक अधिकारी उसकी ओर से उपभोक्ता मंच से शिकायत दर्ज कर सकता है, ठीक है। तो गाइस चलिए यहाँ पे देखते हैं ना, सबसे पहले हम व्याख्या देखते हैं, then हम फिर आएंगे क्वेश्चंस पे। तो गाइस ये देखिए कहाँ क्वेश्चन आया हुआ है, IAS में आया हुआ है, ठीक है। तो इसमें लिखा है वर्ष 1986 में संसद द्वारा उपभोक्ताओं के जो अधिकार है, यानी कि कंज्यूमर्स के जो कंज्यूमर राइट्स होते हैं उसकी बात हो रही है, कि संरक्षण के लिए है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 जो है पारित किया गया और इसके तहत उपभोक्ताओं को खाद्य की जांच करने के लिए नमूने लेने का अधिकार है। एक यानी कि पहला सही हो गया। उपभोक्ता गड़बड़ी पाए जाने पर उपभोक्ता फोरम में अपनी शिकायत दर्ज सकता है, दर्ज कर सकता है, मतलब उसकी कोई शिकायत है तो उसको दर्ज कर सकता है और इसके लिए उसे निर्धारित फीस देनी पड़ेगी। क्वेश्चन में लिखा था फीस नहीं देनी पड़ेगी, तो ये जो दूसरा है ऑप्शन गलत हो गया because fees देनी पड़ेगी।
यदि उपभोक्ता की मृत्यु हो जाती है तो उसके वैधानिक उत्तराधिकारी को यह अधिकार है कि वे उपभोक्ता मंच में अपनी जो है शिकायत दर्ज कर सकती है। चलिए गाइस ये भी हो गया। चलिए अब हम गाइस नेक्स्ट है, इसमें लिखा है क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट सर्वप्रथम कब अधिनियमित हुआ? तो कब हुआ? एटीन सेवेंटी वन में। मतलब इसमें लिखा है क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट सर्वप्रथम 1871 में अधिनियमित हुआ था। यह प्रारंभ में क्या है, उत्तर भारत के अधिकांश क्षेत्र में लागू हुआ था। अनुसूचित जाति यानी कि एससी, अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 प्रवृत्त हुआ कब? 30 जनवरी 1990। तो गाइस इसमें लिखा है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 को राष्ट्रपति द्वारा 11 सितंबर 1989 को स्वीकृति प्रदान की गई और ये कब प्रवृत्त हुआ यानी कि कब लागू हो जाता है, तो 30 जनवरी 1990 को हो जाता है। तो गाइस ये फिर वही क्वेश्चन है, लिखा है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के किस अधिनियम के अंतर्गत अत्याचार निवारण कानून लागू किया गया। तो गाइस कौन सा अधिनियम है आपका 89 और लागू होने का टाइम क्या है 1990, राइट, 1990 है। चलिए दोस्तों इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड, because question हमारे पास बहुत ज़्यादा है, एक वीडियो में करने पे हमारी वीडियो की लेंथ हो जाएगी बहुत बड़ी। तो गाइस इस वीडियो को करते हैं यहीं पे ख़त्म। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा गाइस। तो एक चीज़ गाइस, मेरा नाम है कीरत चौहान। तो गाइस काफ़ी लोगों को तो काफ़ी लोगों को कन्फ्यूज़न होती है कि ये कीरत है या किरण है, तो गाइस कीरत है, के I R A T. चलिए गाइस यहाँ पे करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी के सेकंड पार्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।